नमस्कार दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत है। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं छत्तीसगढ़ में डाटा एंट्री ऑपरेटर और सहायक ग्रेड के पदों पर भर्ती के लिए आदेश जारी कर दिया गया है। तो इन पदों के लिए कौन-कौन आवेदन कर सकते हैं, आप लोग ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो या फिर ऑफलाइन, सीधी भर्ती किया जाएगा या फिर एग्जाम लिया जाएगा, इन सभी चीज़ों के बारे में पूरी डिटेल से इस वीडियो में इसी के बारे में बात करने वाले हैं, जो अभी तक आप लोगों को किसी ने नहीं बताया होगा। तो वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आता है तो आप लोग अधिक से अधिक शेयर किए ताकि ऐसी काम की वीडियो जरूरतमंद लोगों तक पहुंच सके। या तो आप लोगों का कोई भी सवाल है तो भी आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हैं। विज्ञापन जारी किए गए नगर सेना अग्निशमन एवं आपातकालीन सेवाएं तथा एसडीआरएफ राज्य मुख्यालय छत्तीसगढ़ के द्वारा, जिसके अंतर्गत डाटा एंट्री ऑपरेटर सहायक ग्रेड तीन के पदों पर सीधी भर्ती किया जाएगा। और डाटा एंट्री ऑपरेटर और सहायक ग्रेड तीन के लिए जो छत्तीसगढ़ के स्थानीय निवासी हैं वो ही केवल ऑनलाइन के माध्यम से आवेदन कर सकते हैं। और आप लोग इसी के नीचे पद का नाम देख सकते हो। डाटा एंट्री ऑपरेटर के टोटल तीन पद पर भर्ती किया जाएगा। वेतन दिया जाएगा मैट्रिक्स लेवल पाँच के अनुसार। इसी प्रकार सहायक ग्रेड तीन के टोटल दस पद पर भर्ती किया जाएगा। वेतन दिया जाएगा मैट्रिक्स लेवल चार के अनुसार। आप लोग यहाँ वर्गवार आरक्षित पदों की संख्या देख सकते हो, किस वर्ग के लिए कितने पदों पर भर्ती किया जाएगा। और दोस्तों, मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट आप लोग यहाँ पर इसी के नीचे देख सकते हो। पॉइंट नंबर एक, विज्ञापित पदों की संख्या परिवर्तनीय है, पदों की संख्या को घटाया भी जा सकता है और बढ़ाया जा सकता है। पॉइंट नंबर तीन, पंजीकृत डाक एवं स्पीड पोस्ट से भेजे जाने वाले आवेदन स्वीकार नहीं किए जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, अगर आप लोग पंजीकृत डाक या स्पीड पोस्ट के माध्यम से आवेदन भेजते हो तो वो स्वीकार नहीं किया जाएगा। आप लोगों को ऑनलाइन के माध्यम से आवेदन करना होगा और आप लोगों का परीक्षा लिया जाएगा। और दोस्तों, ये रेगुलर पदों पर भर्ती के लिए विज्ञापन जारी किया गया है। अभी विभाग की ओर से आदेश जारी किया गया है भर्ती के लिए। जैसे ही विभाग की ओर से विज्ञापन जारी कर दिया जाएगा तो इसके बारे में मैं आप लोगों को संपूर्ण जानकारी दे दूंगा कि इसका पाठ्यक्रम क्या होगा, आयु क्या मांगा गया है, एग्जाम कब होगा, इस प्रकार के डिटेल मैं आप लोगों को दे दूंगा। तो उम्मीद है कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो दोस्तों आप लोग अधिक से अधिक शेयर किए ताकि ऐसी काम की वीडियो जरूरतमंद लोगों तक पहुंच सके। और इस विज्ञापन से संबंधित अगर आप लोगों के पास कोई भी सवाल है तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए ताकि हम आप लोगों के सवालों का जवाब दे सकें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।